हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संध्या और आज हम घर पे बनाने वाले हैं चॉकलेट। घर पे चॉकलेट बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है और आज मैं ये चॉकलेट फ्लेवर वाला बना रही हूँ जो खाने में काफ़ी यमी लगता है। आप इसको किसी को गिफ्ट में भी पैक करके दे सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने डार्क कंपाउंड चॉकलेट को मेल्ट कर लिया है और साथ में वाइट कंपाउंड को भी मेल्ट कर लिया है और इसे पाइपिंग बैग में भर लिया है। ये हमने गुलकंद लिया है और साथ में हार्ट शेप का सिलिकॉन मोल्ड। सबसे पहले हम वाइट चॉकलेट को एक कैविटी में डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से स्प्रेड करेंगे। आप चाहे तो उंगली से या चम्मच से या ब्रश से इसको स्प्रेड कर लें और इसमें हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम गुलकंद को डाल दें और इसके ऊपर वाइट चॉकलेट से अच्छी तरीके से कवर कर दें और फिर इसे अच्छी तरीके से हमें टैप कर देना है ताकि चॉकलेट सेट हो जाए। सेम हम इसमें डार्क कंपाउंड वाली चॉकलेट को डालेंगे और इसे भी वैसे ही हम स्प्रेड करेंगे और इसमें भी हम गुलकंद डालेंगे और इसके ऊपर हम डार्क चॉकलेट से फिल कवर कर देंगे और इसे टैप कर देंगे। ये चॉकलेट खाने में काफ़ी यमी लगता है। अब हम आलमंड्स को चॉप कर लिए हैं और इसे हम ऐसे ही डाल देंगे नीचे और उसके ऊपर वाइट चॉकलेट से कवर कर देंगे। ये चॉकलेट देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी बहुत ही यमी लगता है। अब हम स्प्रिंकल, शुगर स्प्रिंकल ले लिए हैं, इसको हम कैविटी में डाल देंगे और डार्क चॉकलेट को हम इस तरीके से डाल करके कवर कर देंगे और टैप कर लेंगे। आधे घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे। आधे घंटे के बाद हमारी चॉकलेट अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। बहुत ही आसानी से हमारी चॉकलेट निकल भी जाती है। और सिलिकॉन मोल्ड में बनाने से एक फ़ायदा है कि इसमें बहुत ही अच्छी शाइनिंग भी रहती है हमारी चॉकलेट में। आप देख सकते हैं कितना शाइनिंग वाली हमारी चॉकलेट बन करके तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो बहुत सारी फेस्टिवल आ रहे हैं तो आप उसमें इसको गिफ्ट करके आप किसी को भी दे सकते हैं। घर की चॉकलेट काफ़ी यमी होती है और काफ़ी अच्छा भी लगता है। अच्छी लगी हो रेसिपी तो लाइक करना ना भूलें। Thank you.